नहीं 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 ये
नहीं नहीं खुली बैठक
प्रेस वालों को बाहर निकाल दिया आपने।
गोपनीय, देखिए सुनिए, पहले सुन लीजिए, सभी भाई सुन लें मीडिया के, इससे ज़्यादा ओपन बैठक तो हो ही नहीं सकती।
हो ही नहीं सकती।
मीडिया को बाहर क्यों निकाला?
पार्क ना ना मीडिया सब सुन रही थी इतनी तेज, यहाँ का सांसद, विधायक, जिलाधिकारी इतना तेज बोलता है कि दीवारें पार हो जाती हैं बोलते बोलते तो आवाज तो ये पहले तो गोपनीयता की बात खत्म खत्म करो, गोपनीय नहीं पब्लिक की बैठक थी,
क्या निर्देश दिया आपने?
तो किससे बैठक की गई थी आज क्या रखा
क्योंकि ये सड़क सुरक्षा विभाग के द्वारा हमारे आईटी ऑफिस के द्वारा बैठक करी गई थी कि किस तरह से सड़क के नियम लागू हों, किस तरह से यातायात सही तरह से चले, किस तरह से मृत्यु दर में कमी आए, उसके लिए बैठक थी।
आपने दो अक्टूबर दो फरवरी से जो टोल फ्री करने की बात कही है, क्यों कही गई है?
तो किस तरह के आदेश दिए गए सर इसमें?
हमने ये कहा है एनएचआई जो बुलंदशहर मार्ग है हमारा गाजियाबाद के लिए एनएचआई 91 है, उस पर पूरा रोड टूटा हुआ है। अगर वो रोड सही नहीं होता है तो उस पर जो इंसान टोल दे रहा है उसको रोड सही चाहिए। इसलिए हमने कहा है या तो दो तारीख तक उसको सही करा दीजिए, नहीं तो दो तारीख के बाद गवाना का टोल फ्री किया जाएगा जब तक वो रोड सही नहीं होगा।
ये नौबत क्यों आई जो आपको कहना पड़ा?
ये कारण क्या है कि जिसको ठेका है रोड मरम्मत का, जिस पर ठेका है उसने रोड मरम्मत का कार्य नहीं किया है।
एक बात और आपने कही कि आरटीओ के नीचे बैठ के लोग ओवरलोडिंग वाहनों को ऑपरेट कर रहे हैं।
मेरा ये कहना था, आईटीओ साहब से बात हुई, आईटीओ बैठे हैं यहाँ पर, ये है कि जो ओवरलोड वाहन जो हमारी सड़कें बनी हुई हैं, जो ओवरलोड वाहन चल रहे हैं उस पर कैसे कमान कसी जाए, क्योंकि रोड ध्वस्त हो रहे हैं। प्रदेश सरकार रोड बना रही है, प्रदेश सरकार के निर्देश हैं कि कोई भी ओवरलोड वाहन हमारे ज़िले में और पूरे प्रदेश में नहीं चलेगा। उसके लिए हमारे प्रवर्तन दल के चतुर्वेदी जी और आईटीओ के आईटीओ हैं हमारे यहाँ पर, उन्होंने वायदा किया है कि कल से अभियान चलाया जाएगा, उन उन गाड़ियों को जब्त किया जाएगा।
एक बात और आपने रखी कि अलीगढ़ के लोगों को काफ़ी दिक्कत हो रही है कि लेफ्ट राइट नहीं खोली गई अभी तक ट्रैफिक में।
इसमें ये जो चौराहे नगर निगम के द्वारा स्मार्ट सिटी में बनाए गए, चाहे जैसे किशनपुर चौराहा हो, मैरिज चौराहा हो, क्वारसी चौराहा हो, निवास ग्राउंड का तिराहा हो, इन पर लेफ्ट टर्न फ्री होना चाहिए। जब लेफ्ट टर्न फ्री होगा तो लोगों को सहूलियत होगी और उन्हें खड़ा नहीं होने पड़ेगा। लेफ्ट वाला हमेशा फ्री रहता है, वो उसके लिए रेड लाइट नहीं होती है।
असुविधा की शिकायत आई थी आपके पास?
हाँ, असुविधा की शिकायत है, इसलिए इसकी आदेश दिए।
सर जिस तरह
जेबरा लाइट में, जेबरा लाइन में ये था कि तीन महीने पहले नगर निगम के द्वारा उनको पट्टियों को बनाया गया, वो तीन महीने में पट्टी मिट गई, क्योंकि कोहरे में वो पट्टी बहुत काम की होती है कि रोड दिखाती है, दिशा दिखाती है किधर फुटपाथ है किधर क्या है, इसलिए वो मिट गई। उस ठेकेदार के खिलाफ उसे ब्लैक लिस्ट करने के लिए और उसके लिए कठोर कार्रवाई करने के लिए निर्देश दिए।
सर जैसे शहरों के ये रोड टूटे पड़े हैं रोड खराब पड़े हुए हैं सर उससे किस तरह के निर्देश दिए जाएंगे?
क्या
पूरे शहर में रोड टूटे हुए पड़े हुए हैं लाइनों को लेकर वही दुर्घटना भी हो रही है।
रोडों का कार्य अब चालू हो रहा है, नगर के निगम के द्वारा स्मार्ट सिटी में भी चालू हो रहा है। अब बजट पास हुआ है, उसमें सारे रोड बनेंगे, गली बनेंगी, जो भी हमारी जल निगम की योजना चल रही थी उससे गलियों की खुदाई हुई, उनका भी कार्य जल्दी होगा।
गाड़ियों को हूटर लगे हुए हैं।
सिटी को लेकर जनता से क्या अपील करेंगे?
देखिए, स्मार्ट सिटी में जनता से मेरा ये अपील यही है कि जो भी सुबह सुबह लोग अपने घर का कूड़ा रोड पे फेंक देते हैं, गंदगी फैलाते हैं, वो स्वयं नगर निगम के द्वारा गाड़ी चलाई गई है, वो बजाते हुए, हॉर्न बजाते हुए आती है, उसमें डालें, जिससे हमारा शहर स्वच्छ रहे। स्वच्छ रहेगा तो एक अच्छा स्मार्ट सिटी में नंबर वन हमारा रहेगा।
सर एक और।